एक मूवी आने वाली है Ruslaan नाम से, स्टारिंग Ayush Sharma. Ayush Sharma कौन है मुझे अलग से बताने की जरूरत नहीं है। अंतिम मूवी में आपने इन्हें Salman Khan के अगेंस्ट देखा होगा। वैसे Ruslaan का Teaser आया है तो इस पर थोड़ी सी बात कर लेते हैं। वेल हेलो, मेरा नाम है Yogi और हमारी मुलाकात बार बार होगी। देखो, Teaser से तो यही पता चल रहा है कि जो मेन कैरेक्टर है उसका एक पास्ट होगा जो अच्छा नहीं होगा, जो एक गिटारिस्ट एंड सिंगर भी होगा, आई मीन आर्टिस्ट भी होगा, एंड अपने पास्ट को लेकर वो सिंगर से गैंगस्टर भी बन जाएगा शायद, जिसमें हमें जगपति बाबू भी दिखने वाले हैं इन पुलिस अवतार। अब स्टोरी क्या है एग्जैक्टली वो तो हमें इसके Trailer को देखने के बाद ही पता चलेगा। यहाँ Teaser में इतना कुछ रिवील नहीं होता है, लेकिन Action के मामले में ये काफी अच्छी दिख रही है। ऊपर से अंतिम में जो आयुष ने बॉडी दिखाई थी अपनी, सीधा सलमान से टक्कर ले रहे थे अपने बॉडी के मामले में, तो यहाँ भी वो बॉडी शॉडी मसल वसल दिखाएंगे। दिखने में तो ये एक commercial Bollywood action Triller film लग रही है, जिसमें इमोशन एंड Action भर भर के होंगे। एंड जिस तरह से Ayush black and white tuxedo में Action कर रहे हैं, मुझे जॉन विक की याद आ गई भाई। लेकिन ये वाला जॉन विक आर्टिस्ट भी है, तो क्या ट्विस्ट एंड टर्न्स देखने को मिलते हैं इसके लिए मैं तो एक्साइटेड हूं, but at the same time worried भी कि कहीं ये Bollywood के बाकी Action Triller की तरह सेम सेम ना लगे। I hope कि स्टोरी वाइज हमें कुछ डिफरेंट देखने को मिले, क्योंकि इसके डायरेक्टर ने बोला था कि Action से ज्यादा ये फिल्म ऑडियंस के साथ इमोशनली कनेक्ट करेगी। एंड जैसे Teaser में बचपन वगैरह दिखाया जा रहा है, तो हाँ, लग तो रहा है कि इमोशंस तो है, क्योंकि देखो ना, केजीएफ में बचपन वाला इमोशन था, एनिमल में बचपन वाला इमोशन था, जिससे ऑडियंस अच्छे से कनेक्ट कर गई थी। तो I hope कि यहां भी वो कनेक्ट कर जाए। तो आयुष गिटार के साथ Action वाले मोड में कैसे परफॉर्म करते हैं ये तो देखना पड़ेगा। Action अच्छा है, इमोशनल टच भी है, एंड I hope कि स्टोरी लाइन अच्छी हो, क्योंकि story is a base of any film. इसके ऊपर और भी बात करेंगे, लेकिन Trailer का इंतजार करते हैं। बाकी फिल्म आ रही है 26 अप्रैल को। आप बताओ अगर आपने Teaser देखा है तो आपको कैसा लगा। मिलता है अगले वीडियो में, बाय।